तो ये हम बहुत दिनों पहले भगवान बालू नाग जी के मंदिर में गए थे उनके दर्शन करने के लिए। तो ये क्लिप मैं बहुत दिनों बाद डाल रहा हूँ क्योंकि ऑब्वियसली मेरे फ़ोन में पड़ी हुई थी तो मैंने सोचा एडिट कर लेता हूँ, बैठ के टाइम पास हो जाएगा। वैसे भी मेरे को क्या ही काम होता है। तो ये हम गाड़ी में निकले पंडोह डैम से और ये है पंडोह डैम का नज़ारा। जब जब वहाँ पे बारिश नहीं होती तब का, और जब बारिश होती है तो I guess तुम लोगों ने देखी होगी वीडियो इंटरनेट पे, आजकल बहुत ज़्यादा वायरल होती है। पंडोह डैम पे बारिश के बाद का माहौल कुछ और ही रहता है, लेकिन जब बारिश नहीं होती तो यहाँ पे बहुत ही सुंदर नज़ारा देखने को मिलता है हम लोगों को पंडोह डैम से। अगर आप भी आना चाहते हो तो आओ, लेकिन मौसम का पता करके आओ, बारिश में ना देख देखने आओ, वरना नज़ारा कुछ और ही दिखेगा, मंजर यहाँ पे कुछ और ही होता है। ये हम पंडोह डैम से थोड़े आगे निकल गए हैं। यहाँ पे तुम देख सकते हो हिमाचल की सड़कें, जिसमें गड्ढे ऑब्वियसली होते हैं, पहाड़, खतरनाक एडवेंचर जिसको देखने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते हैं। ये सब चीज़ें देखना उनको अच्छा लगता है टूरिस्ट को। कभी कभी हम भी निकल जाते हैं, वैसे तो हमारे घर के साथ भी ऐसा ही नज़ारा रहता है, लेकिन कभी कभी होता है कि कहीं जाना है तो हम भी कहीं निकल जाते हैं ऐसे ही शहर पे घूमने के लिए। और ये रास्ते में एक टनल भी थी जिसको हमने क्रॉस किया। हम पांच लोग गाड़ी में बैठे हुए हैं, नाम नहीं लूँगा, पांच लोग बैठे हुए हैं, बस यही पकड़ लो, पांच लोग बैठे हुए हैं। और गाड़ी हमारे सबसे बड़े भाई चला रहे हैं, ऑब्वियसली जो कि उनको ही चलानी चाहिए, क्योंकि हम चलाएंगे तो कहीं और भी जा सकते हैं। और ये हमने सैंज तीर्थन घाटी में प्रवेश कर दिया है। और लड़के कुछ छोटी छोटी रीलें बना रहे हैं यहाँ पे, शॉर्ट क्लिप, क्योंकि घर जाके एडिट करके बड़ी वीडियो भी बनानी होती है। लेकिन इनको क्या पता कि हम इनकी छोटी क्लिप काट के ही एक बड़ी वीडियो बना देंगे, क्योंकि हम तो ठहरे भाई टैलेंटेड लोग। और ये यहाँ पे एक और रास्ते में मंदिर में जाते हुए एक और मंदिर दिखा हमको, इधर हम बताएंगे आती बार तुमको। ये यहाँ पे हम उतरे और थोड़ा देखा जगह को, और ये हमने भगवान के मंदिर की चढ़ाई का चढ़ना शुरू कर दी। ये सब नज़ारा तुम लोग देखते हो, इसको देखने के लिए तुम लोग हिमाचल में आते हो। और ये देखिए गाइस, इतने ऊपर हम लोग आ गए हैं। और ये जो बंदा नाच रहा है भाई, सारे कैमरे के लिए नाच रहे हैं, मानो तुम भी। मैं खुश हुआ, लेकिन मैंने कैमरे के लिए खुश नहीं हुआ, मैंने जोक मारा, मैंने ऑडियो म्यूट किया हुआ है। चलो क्या मारा है ये तो मुझे भी नहीं याद, क्योंकि जोक पुराना है, हम बहुत टाइम पहले गए थे। लेकिन फिर भी देखो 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 देखो, कैमरा सीधे ले लिया भाई आते ही। और ये भगवान बालू नाग जी, और यहाँ पे कोई माता भी आए हुए थे, मुझे इनका नाम नहीं याद, लेकिन हम सभी लोग ने दर्शन किए। फिर एक अंकल ने हमको बताया, ये जो दो अंकल हैं इन्होंने हमको बताया कि एक भंडार जाने का रास्ता है शॉर्टकट, तो आप सड़क छोड़ के वो वाला रास्ता ले लो। तो हमने भी सोचा भाई ट्रैकिंग हो जाएगी, कुछ मज़ा आ जाएगा, तो हम भी निकल लिए पैदल। ज़्यादातर क्लिप तो मेरी आएगी, क्योंकि जो मैं बोल रहा था ना कि एडिटिंग करके एक रील्स बनानी होती है, वो ज़्यादा शौक मैं ही रखता हूँ। हाँ, ये एक और लड़का है, ये भी चल रहा है देखो जंगल में। अभी हम बहुत दूर जाएंगे, अभी तो जस्ट स्टार्ट किया है हमने, लेकिन इतनी लंबी मैं वीडियो नहीं बनाऊँगा, लेकिन हो सकता है क्योंकि क्लिप बहुत ही वाइड लिया सबने, बहुत ही आराम आराम से, क्योंकि सबको एडिट करके भाई घर पे वीडियो रील डालना होती है, ट्रेंड भी तो फॉलो करना होता है। तो ये हम चले थे मंदिर की ओर, और ये देखो कैमरा पकड़ा और ये यहाँ पे लाल जैकेट वाला मेरा भाई और मैं, हम दोनों आगे चल रहे हैं। ये शायद मैंने वीडियो बनाने के लिए नहीं बोला था, लेकिन इसको खुश होकर ऐसा ही लग रहा है जिस हिसाब से खुश हुआ कि ये वीडियो भी हम ही बनवा रहे हैं। ठीक है भाई, कोई ना, हम भी बनवा रहे होंगे। देखो मेरे एक्सप्रेशन से तो नहीं लगता। हाँ देखिए, ये देखो रील की तैयारी कर रहा है लड़का हमारा, खुश हो गया यहाँ पे जंगल में आके। अरे भाई भाई नाच क्यों रहा है, नाच क्यों रहा है भाई, नाचने लग गया ये तो, ये तो नाचने लग गया भाई। ये क्या कर रहा है, क्यों नाच रहा है भाई, हम तो ट्रैकिंग कर रहे हैं ना। अच्छा नाचना भी होता है क्या? अच्छा हमें अब पता लगा कि नाचना भी होता है। लो लो भाई हम भी नाच लेते थोड़ी देर। लो गाइस हम भी लग गए नाचने। देखो खुश तो हम बहुत हैं, लेकिन ये मैंने रील बनाई हुई है इस पर, जो हम रील बनाने के लिए नहीं नाचे थे। ऑब्वियसली ये जो नीले भाई कलर का जैकेट पहना हुआ है ना जिस भाई ने, इसने हमको नचाया है कि मेरे को वीडियो डालनी है तो तुम लोग नाचो, तो हम नाचे, बहुत नाच लिए भाई। चलो आगे चलते हैं। देखो तुम्हारा भाई सबसे आगे चल रहा है, सबसे ऊपर चढ़ाई चढ़ती है और, और बंदे भी नीचे आ रहे हैं। अब सी बात है, आना ही पड़ेगा, यहीं थोड़ी रुकेंगे। और ये video number two, cameraman change हो गया है, लेकिन तुम्हारा भाई अभी भी देखो चलते जा रहा है, चलते जा रहा है, क्योंकि मंजिल तक पहुंचना है। मंजिल दूर दिख रही थी, वहाँ से रास्ता भूले थे हम लोग। और ये फाइनली हम लोग पहुँच गए थे सही रास्ते में। फ़ोन फ़ोन करके हमने पता किया कि यही सही रास्ता है, इसी रास्ते से हमको जाना था। और कम से कम 20 मिनट का रास्ता था जो हमने चल के ढाई घंटे का बना दिया, क्योंकि हम रास्ता बीच में भूल गए थे। तो इसके बाद हम गए हनुमान घाट, जो कि मंदिर के ठीक थोड़े से पीछे लगा, थोड़े से पीछे है। देखो अच्छा है नज़ारा, बहुत अच्छा है। मैंने लाइफ में पहली बार हनुमान जी का ऐसा देखा कुछ, जिसमें त्रिशूल वगैरह लगे रहते थे, गदा थी हनुमान जी की, और एक मोरा भी था देवता का बीच में। तो बहुत ही सुंदर नज़ारा था यहाँ पे देखने को। अगर आप लोग भी जाना चाहते हो तो ये जगह आपको जाना चाहिए। आपको गाड़ी से ना होते हुए पैदल जाना चाहिए, रास्ता ना भूले। और ये वापस वही बच्चों वाली हरकतें, शॉर्ट्स, वायरल रील वगैरह बनाने के लिए। तो मैं तुमको बता दूँ, जो हरे जैकेट में घूम रहा है ये मैं हूँ। कहीं तुम बोलते रहो कि भाई पूरी वीडियो में तू कहाँ है, तो नहीं तो औरों की क्लिपें काट के वीडियो बना ली। तो इस बार मुझे पता था कि अच्छा उछलना भी होता है, तो इस बार हम उछल गए। और ये जो सामने तुम दिखे रहा है ये है भगवान बालूनाग जी का भंडार गृह, और जो नीचे हमने दिखाया था वो था मंदिर। तो ये यहाँ पे भी सुंदर नज़ारा, बहुत सुंदर नज़ारा होता है। तुम लोगों को जाना चाहिए अगर तुम लोगों का प्लान बनता है, अगर तुम लोग इंटरेस्टेड रहते हो ऐसी जगह पे जाने पे जहाँ पे देवता वगैरह का स्थान रहता है, तो तुम लोगों को बालूनाग एक बार जाना चाहिए, दर्शन करने चाहिए यहाँ पे देव के। बहुत ही अच्छा मंदिर है, बहुत ही सुंदर नज़ारे हैं चारों साइड के। और ये देखो तीन बंदे तो बैठ भी गए हैं थक के, शायद बहुत चल लिए होंगे आज के दिन के लिए।
तो ये है मंदिर का नज़ारा, ये इसके अंदर जो बंद होता है वो मूर्ति रखी हुई है अंदर। ये सभी लोग अब चल फिर के थक गए हैं तो चाय पी रहे हैं। सारे हैं इस क्लिप पे, बस मैं ही नहीं हूँ। तो चलो अपनी क्लिप मैं खुद डालता हूँ। ये हम लोग घर जा रहे हैं वापस, और ये जो बंदा खुश है इसको घर जाने की खुशी है। शादी हुई है भाई की नहीं नहीं तो घर जाने की खुशी तो होगी ही। लेकिन ये अभी हम ऊपर वाले मंदिर से निकले, ये आगे मैं अब वो मंदिर बताता हूँ। ये वो वाला मंदिर है जो हमने वीडियो की स्टार्टिंग में देखा था। मैंने कहा।